नव दुर्गा यानी माँ दुर्गा के नौ रूप। इन नौ रूपों में नौ औषधियां भी विराजती हैं। माँ अम्बे के ये नौ रूप जो समस्त रोगों से बचाकर जगत का कल्याण करते हैं। नवदुर्गा के नौ औषधि स्वरूपों को सबसे पहले मार्कंडेय चिकित्सा पद्धति के रूप में दर्शाया गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रह्मा जी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। ऐसा माना जाता है कि ये औषधियां समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्माण करती हैं, इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया। इनके प्रयोग से मनुष्य अकाल मृत्यु से बचकर लंबी आयु जीता है। तो आइए नौ औषधियां जिन्हें नव दुर्गा के रूप में जाना गया, हम उनकी बात करेंगे। देवी माँ का सप्तम स्वरूप कालरात्रि यानी Nagdaun, जिसे महायोगिनी महायोगेश्वरी भी कहा गया है। ये Nagdaun औषधि के रूप में जानी जाती है। सभी प्रकार के रोगों की नाशक, सर्वत्र विजय दिलाने वाली, मन एवं मस्तिष्क के समस्त विकारों को दूर करने वाली औषधि है। इस पौधे को अपने घर में लगाने पर घर के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। ये सुख देने वाली, सभी विषों का नाश करने वाली औषधि है। देवी माँ कालरात्रि की आराधना प्रत्येक पीड़ित व्यक्ति को करनी चाहिए। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी माँ के आठवें स्वरूप महागौरी की और बताएंगे आपको माँ गौरी के औषधीय महत्व के बारे में। अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।